नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे कार्यक्रम उमंग तरंग में। दोस्तों, आज फिर एक नए विषय के साथ हम आपके सामने आए हैं और एक नई विशेषज्ञ के साथ। आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा जेंडर आधारित भेदभाव और आज इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ अनुपा जी हैं।
नमस्कार।
दोस्तों, आज की हमारी विशेषज्ञ सुश्री अनुपा जी बहुमुखी प्रतिभा की धनी हैं और 1988 से ये नॉन गवर्नमेंट सेक्टर में कार्यरत हैं। बहुत लंबा अनुभव है इनको ग्रामीण एवं शहरी सर्वे और रिसर्च के क्षेत्र में। इसके साथ ही साथ इनको पब्लिकेशन में, कैंपेनिंग में, इस तरह के क्षेत्रों में बहुत वृहद अनुभव प्राप्त है। इसके साथ ही अनुपा जी को स्वयं सहायता समूहों का जेंडर, हिंसा, महिला सुरक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि क्षेत्रों में प्रशिक्षण का बहुत लंबा अनुभव प्राप्त है। इसके साथ ही अनुपा जी ने बाल यौन हिंसा, बाल सुरक्षा को लेकर भी बहुत सारे काम किए हैं। कानून को लेकर भी विशेष तौर पे इन्होंने कई प्रशिक्षण दिए हैं। साथ ही साथ बहुत सारी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सेवा संस्थाओं के साथ मिलकर वो काम कर रही हैं। अनुपा जी को बहुत लंबा अनुभव प्राप्त है ऐसी संस्थाओं के साथ काम करने का। इसके साथ ही इंदौर की बहुत सारी एनजीओज़ के साथ मिलकर अनुपा जी काम कर रही हैं और वर्तमान में ये एक विषय विशेषज्ञ के रूप में अपनी सेवाएँ दे रही हैं। अनुपा जी नमस्ते, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में और हम चर्चा को अब आगे बढ़ाते हैं।
नमस्कार।
अनुपा जी, मेरा पहला प्रश्न आपसे ये है कि आप हमारे दर्शकों को भी बताएँ कि हमारे समाजीकरण का हम पर क्या प्रभाव पड़ता है और जेंडर का इससे क्या संबंध है।
आ, बहुत अच्छा सवाल है। जब हम समाजीकरण की बात करते हैं तो दरअसल ये समझना ज़रूरी है कि हम जिस समाज में रहते हैं वहाँ पर रहने लायक बनाने की प्रक्रिया को समाजीकरण कहते हैं। तो उससे जुड़े नियम कायदे सिखाए जाते हैं हाँ। और आप जानते ही होंगे कि जिस समाज में रहते हैं वो तो एक पुरुष प्रधान समाज है। तो वहाँ पर हमें क्या करना है क्या नहीं करना है, चाहे हम महिला हैं या पुरुष हैं, लड़का है या लड़की हैं या फिर अन्य जेंडर की भी बात करें, तो हमें ये सिखाया जाता है कि कौन से काम हमारे करने योग्य हैं, कौन से हमारे लिए उचित या अनुचित हैं, और ये समाजीकरण की प्रक्रिया है। जब हम कहते हैं जेंडर की बात, तो जेंडर का तो सीधा प्रभाव है, क्योंकि हमें ये व्यवस्था पूरी पुरुषों के नियंत्रण के लिए बनाना है या Pitrasatta को स्थापित करने के लिए बनाना है, तो वो सारे नियम बनाए जाते हैं जिसमें कि पुरुष ऊपर यानी कि सत्ता की स्थिति में हो और महिलाएँ उसे पालन करने वाली बन सकें।
जी अनुपा जी, हमारे साथ कुछ शिक्षक भी जुड़ते हैं, कुछ बच्चे भी जुड़ते हैं। अगले सवाल की तरफ हम चलते हैं और अगला सवाल मेरा ये है कि आखिर जिस जेंडर समानता की हम बात करते हैं वो जेंडर समानता है क्या, और ये जो अभी आपने चीज़ें बताई, ये हमारे व्यवहार में यानी कि जो कार्य आपने बताया कि निर्धारित हैं, ये कार्य हमारे व्यवहार में कैसे परिवर्तन लाते हैं?
जैसे कि हम अगर बात करें जेंडर समानता की, उससे पहले ये समझें कि जेंडर में क्या होता है। दरअसल हम लोग जब हमारा जन्म होता है, हम लिंग के आधार पे यानी शरीर के एक अंग के आधार पे हमारी पहचान बनती है कि मैं लड़का हूँ, लड़की हूँ या अन्य जेंडर से कोई संबंधित व्यक्ति हूँ।
हम्म।
पर ये समाज उस अंतर को डिनाई करता है, उस अंतर को आधार बनाता है और हमारे साथ समाज के स्तर पर भेदभाव शुरू करता है। तो जब हम जेंडर समानता कहते हैं तो दरअसल हम कहना चाहते हैं कि इस ये जो भेदभाव का नज़रिया है कि मैं किसी भी लिंग में पैदा होती हूँ, एक इंसान हूँ और इंसान होने के नाते समानतापूर्ण स्वतंत्र जीवन जीने का अधिकार हमारा संविधान भी देता है, तो मैं इसे मैनेज कर पाऊँ, यानी कि इस शारीरिक अंतर को, जैविकी अंतर को नज़रअंदाज करते हुए, एक इंसान मानते हुए बराबरी से समान रूप से अगर मुझे आगे बढ़ने का मौका मिले तो वो जेंडर समानता होगी। पर क्या करें हम व्यवहारगत तौर पे, तो हमें सबसे पहले तो अपनी सोच को देखना होगा, क्योंकि हम ही देखने वाले लोग ही तय करते हैं कि कोई इंसान छोटा है, बड़ा है, कोई कम है, कोई ज़्यादा है। इस नज़रिए को बदलने की ज़रूरत और बेहतर अवसर देना बिना जेंडर बाधा के कि उसे शिक्षा का अवसर मिले, बेहतर तरीके से अपने अभिव्यक्ति का अवसर मिले, अपने कौशल को बढ़ाने का अवसर मिले और अपने आप को समाज में स्थापित करने का अवसर मिले।
हम्म। बिल्कुल अनुपा जी, अब आगे कुछ सवाल बच्चों की तरफ से हैं तो हम वो सवाल लेते हैं। अगला प्रश्न छात्रों की तरफ से है, सवाल।
मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। मुझे क्रिकेट और फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है, लेकिन सभी कहते हैं कि यह लड़कों का खेल है, जो हम नहीं खेल सकते। ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए?
अगर ये चाहिए तो इसमें जेंडर का क्या रोल है? खेल तो हम अपने दोनों हाथों और पैरों और जज्बे के साथ करते हैं ना, तो हम में से कोई भी कोई सा खेल चुनने के लिए और उसे खेलने के लिए स्वतंत्र है। और आप क्या कर सकते हैं, तो बहुत सीधी सी बात है, परिवार में बात करिए, उनको समझाइए और फिक्र मत करिए कि दुनिया क्या कहती है। आप में दम है, आप में जज्बा है तो खेल जाइए, फिर बाकी बाद में देखेंगे।
अगला प्रश्न छात्रों की तरफ से है, सवाल।
मेरा प्रश्न ये है कि मुझे खाना बनाने का बहुत शौक है और मैं इस लाइन में अपना करियर बनाना चाहता हूँ परंतु मुझे यह सोचकर अजीब लगता है कि लोग मेरे बारे में क्या कहेंगे।
ये तो बेहद आम घटना है और लोग परेशान भी होते हैं। मैंने जैसा कहा था कि Pitrasatta का नियंत्रण दोनों पर है, तो जितना वो महिलाओं को नियंत्रण करती है उतना ही पुरुषों पर भी इस बात का भार है। जहाँ कई पुरुष हो सकते हैं ना जो ये चाहते हो कि हम नौकरी ना करें, हम पैसा ना कमाएँ और घर पर रह के घर के काम करें, पर ऐसा संभव नहीं है। जब हमारे समाज में हम सभी के लिए एक बॉक्स बनाया गया है, एक डिब्बा बनाया गया है, तो जब हम इस डिब्बे से निकलकर दूसरे डिब्बे में जाने का प्रयास करते हैं तो समाज के लोग हमें खींच कर अपने डिब्बे में लाने का प्रयास करते हैं।
इसीलिए जब पुरुष या लड़के किचन में काम करने का प्रयास करते हैं तो लोग उन पर ताना कसते हैं। तो जेंडर के आधार पे जो भेदभाव हमारे काम का बंटवारा करता है वो पुरुषों ही नहीं महिलाओं को और इन दोनों को नहीं बल्कि ट्रांसजेंडर्स को भी उतना ही परेशान करता है। तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि काम के लिए और सपनों के लिए जेंडर का कोई रोल नहीं है।
अनुपा जी, अभी आपने एक जवाब दिया और हालाँकि इसी से बिल्कुल मिलता जुलता मेरा अगला सवाल है कि ऐसा हम कहते हैं और मानते भी आए हैं, देखते भी आए हैं कि लड़कियों पर बहुत तरह के दबाव होते हैं हमारे समाज में, उन पर बहुत सारी जिम्मेदारियों का, कामों का बोझ लाद दिया जाता है। पर इसका एक दूसरा पहलू भी है कि लड़कों पर भी किसी अलग तरह के दबाव होते हैं। इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
आ, ये बहुत ज़रूरी है समझना। जैसे मैंने कहा Pitrasatta पूरे समाज को नियंत्रित करती है तो वो सबको नियंत्रित करती है ना। और मैंने पहले ही कहा कि लड़कों पर ये दबाव है, बहुत सारे लड़के हो सकते हैं जिनको तकलीफ होती है और होती ही है, हम इंसान हैं तो वो रोना चाहते हैं, वो रो नहीं सकते। लड़कों पे दबाव होता है, उन्हें मर्द बनकर दिखाना है, उन्हें माचो अपनी छवि बनानी है। और ये दबाव इतना ज़्यादा होता है कि कई बार कई लड़के इसके साथ जूझ नहीं सकते हैं और अपने जीवन को ख़त्म भी कर लेते हैं। तो ये Pitrasatta जो है जितना महिलाओं को परेशान करती है उतना ही पुरुषों को भी करती है, क्योंकि वो चाहते हैं संवेदनशील होना। जैसे हम हमेशा बात करते हैं कि ममता माँ की होती है तो पिता की क्या होती है? क्या पिता को अपने बच्चों से प्यार नहीं होता? क्या लड़के अपनी बहन, अपनी दोस्त, अपने साथी इनसे प्यार नहीं करते? पर उनके प्यार को एक अलग दृष्टि से देखा जाता है कि वो छेड़छाड़ करते हैं, वो गलत होते हैं। पर हर समय तो नीयत गलत नहीं होती ना। और ये दबाव ही है Pitrasatta का जो इंसान को इस बात के लिए रोकता है, बंदिशें लगाता है कि तुम ये काम करो, वो मत करो, तुम नाच सकते हो, तुम गा सकते हो, तुम ऐसे चल सकते हो, तुम वैसे चल सकते, तुम्हें ज़ोर से बोलना चाहिए, लड़की हो तो थोड़ा शर्माना चाहिए। ये जो पूरा नियंत्रण है वो जितना महिलाओं के लिए है उतना ही पुरुषों के लिए। और इसीलिए ज़रूरी है कि जब हम बदलाव की बात करें ना तो दोनों को बदलने की बात करनी होगी।
अनुपा जी, जैसा अभी तक हम बात करते आ रहे हैं और आगे भी, पर इसी से जुड़ा एक सवाल है कि ये तो सब व्याप्त है हमारे समाज में कि जेंडर आधारित भेदभाव जो है कई बार हम समझ भी नहीं पाते हैं, अपने आप ही व्याप्त है, पर इसको हम दूर कैसे करें, दूर करने के क्या-क्या उपाय हो सकते हैं?
आ, बहुत ज़रूरी है पहला तो ये समझना कि जेंडर भेदभाव क्या है, क्योंकि जब तक हम समझेंगे नहीं उसे हल करने के लिए आगे नहीं बढ़ेंगे।
बिल्कुल।
तो पहले हम ये समझें कि समाज में किस-किस तरह का जेंडर भेदभाव जो हम कहते हैं वो उपस्थित है, और फिर वो उसका असर, क्योंकि असर समझने से कई बार उसका इलाज करना, उपचार ढूंढना आसान हो जाता है।
हम्म।
तो आमतौर पे हम देखें क्योंकि जेंडर भेदभाव है इसकी वजह से बहुत सारी लड़कियाँ शिक्षा से बाहर हैं, तो इसका मतलब हमें शिक्षा की दिशा में काम करना पड़ेगा।
हम्म।
काम का बंटवारा जिस तरह से जेंडर ने किया है, तो हमें ज़रूरत है कि हम काम को, चाहे वो घर के काम हो, चाहे वो बाहर के पैसे कमाने वाले काम हो, दोनों ही जगह सभी की भागीदारी बराबरी से सुनिश्चित करने का प्रयास करना चाहिए।
हम्म।
और तीसरा जो बहुत बड़ा हिस्सा है, हम अपनी सोच में, अपनी व्यवस्थाओं में, जैसे मैं कहती हूँ कि लड़की अगर दिल में तो क्यों नहीं विल में, तो अगर उसे संपत्ति में हिस्सा दिया जाए, जो कि इस पूरी Pitrasatta का सबसे बड़ा सोर्स है, वो पावर देता है उसको, तो वहाँ पर अगर हर जगह हम बराबरी से हर जेंडर की भागीदारी करेंगे तो मुझे लगता है आने वाला समय वो होगा जब हमें इस पे बात करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
वाह। बिल्कुल। अनुपा जी, एक बड़ा गंभीर मसला है कि हम जेंडर की बात कर रहे हैं और जनरली जेंडर में जब हम बात करते हैं तो महिला और पुरुष की बात होती है, लेकिन उसमें महिला पुरुष के अलावा किन्नर भी आते हैं। और सबसे दुखद बात यह है कि हमने देखा है कि ये किन्नर जो है ये सिर्फ त्योहारों में या उत्सवों में, घर में शादी ब्याह के मौक़ों में दिखाई देते हैं, नाचते गाते दिखाई देते हैं, इसके अलावा कहीं नज़र नहीं आते। तो क्या कारण है कि ऐसा होता है?
ये बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा आपने पॉइंट आउट किया कि ये हमें समझना ज़रूरी है। जब मैं कह रही हूँ कि हर एक व्यक्ति को लिंग के आधार पे समाज ने भेदभाव किया है, तो वहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो सबसे ज़्यादा असर जो है इसी हिस्से पर है। हम लोग अक्सर, जो आपने कहा भी कि हम हमेशा महिला और पुरुष की बात करते हैं, लड़का लड़की की बात करते हैं, ये वो हिस्सा है समाज का जिसके बारे में हम बात ही नहीं करते।
हम्म।
दरअसल शायद हम इनको नकार देना चाहते हैं, इनकी मौजूदगी को नकार देना चाहते हैं। और इसी वजह से आपने कहा ना कि वो शादी ब्याह में नाचते हुए और शायद पैसे मांगते हुए दिखाई देते हैं, वो इसीलिए ना कि हमने इनके लिए कोई जगह ही नहीं रखा।
हम्म। हम्म।
हमने जब काम का बंटवारा किया तो हमने कहा लड़का ये कर सकता है, लड़की ये कर सकती है, महिला के लिए ये उचित है, पुरुष के लिए ये अनुचित है। मगर हमने कहीं भी ये तो नहीं कहा ना कि किन्नर या अन्य जेंडर के जो लोग हैं वो क्या करेंगे, क्योंकि उनके बारे में कुछ कहा ही नहीं गया। तो बचा खुचा जो एक हिस्सा था ये हमें वहीं पर दिखते हैं। तो जब हम इस जेंडर भेदभाव को समाप्त करने की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो हमें अपने शब्दों में ही साथ में उन्हें शामिल करना होगा कि वो भी हमारी तरह इंसान हैं, इस समाज का हिस्सा हैं और उन्हें भी स्वतंत्र, समान रूप से और न्यायपूर्ण तरीके से गरिमा के साथ जीवन जीने का पूरा अधिकार है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। अनुपा जी, ये जो जवाब आपने दिया है तो इसी में मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहती हूँ कि अगर हमारे दर्शकों को आप ये कोई उदाहरण दे के समझा पाएँ इस बात को तो अच्छा रहेगा।
जैसे अभी बहुत सारे उदाहरण हैं, पहले तो गिनती के होते थे, पर आज आप देख सकते हैं कि हमारे ही आसपास से आपने नाम भी बहुत लोगों के सुने होंगे, जैसे कुछ लोग विधायक बनकर आए हैं, कहीं नगर पालिका अध्यक्ष बनकर आए हैं, जज भी हैं, यहाँ तक कि यूनिवर्सिटी के डीन भी बन चुके हैं।
हम्म।
और अभी तो एक राज्य ने पुलिस की व्यवस्था में, पुलिस की पोस्टिंग में पूरा उनके लिए अलग से रिजर्वेशन दिया है और एक बड़ी संख्या में वो पुलिस भी बनकर आए। ऐसे बहुत सारे लोगों को मैं व्यक्तिगत तौर पे भी जानती हूँ जो I A S, P S C ये सब क्लियर करके अभी बड़ी-बड़ी पोजीशन पे आ रहे हैं। तो हो सकता है आने वाले दिनों में हम अपने आसपास ही देखें, पर मैं ये कहना चाहूँगी कि अपने दोस्तों में, अपने परिचितों में, अपने पड़ोसियों में उनको शामिल करें तो ये बदलाव में तेज़ी आएगी।
बिल्कुल, बहुत अच्छे उदाहरण दिया और बहुत अच्छे तरीके से आपने ये समझाया है कि क्या जेंडर व्यवस्था क्या होती है, उसकी वजह से क्या समाज में विकृतियाँ आती हैं और उससे भी अच्छी बात कि इसको हम कैसे दूर कर सकते हैं। अनुपा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इतना अमूल्य समय आपने हमारे साथ निकाला और दर्शकों से जानकारियाँ साझा की। बहुत धन्यवाद।